Assalamu alaikum. I hope you all are fine, happy and safe. Today we will discuss about paper pattern and how I got 1062 marks in matric. मतलब ये कि मैंने मैट्रिक में एक हज़ार सिक्सटी टू मार्क्स कैसे लिए। तो ये जी आते हैं, ये Paper Pattern है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले हमने लाइन लगानी है, इक्वल होना चाहिए पेज के बीच में हमने सेक्शन वन लिखना है। ये देखें, आप निब कट मार्कर यूज़ कर सकते हैं या आप सिंपल मार्कर यूज़ कर सकते हैं। मैं निब कट मार्कर इस्तेमाल कर सकता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ। अब हम लिखते हैं सब्जेक्टिव पार्ट वन, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चंस पार्ट वन में आते हैं, इसलिए हम सब्जेक्टिव पार्ट वन लिखते हैं। और इसके बाद पहला क्वेश्चन आता है question number two. Question number one M C Qs का होता है। ठीक हो गया। अब हम अंडरलाइन करेंगे इन्हें। मैं सिक्स पॉइंट फाइव मार्कर इस्तेमाल करता हूँ और six point four, six point five मार, मार्कर बड़ी हेडिंग्स के लिए और सिक्स पॉइंट फोर छोटी हेडिंग्स के लिए। ये देखें, ये जैसे कि आप देख सकते हैं हमने फुल फ्लेज अच्छी तरह से लाइन लगा लिए हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर वन पार्ट में आते हैं। आप लोग समझ रहे होंगे कि ये मैंने लड़कियों की तरह Paper Pattern बनाया है, लेकिन ये ऐसा नहीं है। ये जो Paper Pattern होता है ये ऐसे ही प्यारा बनाना होता है कि एग्जामिनर देखे, पहली बार ही देखे और वो कहे कि ये अच्छा बच्चा है, लाइक बच्चा है, और वो सीधा थोड़ा थोड़ा मतलब थोड़ी थोड़ी चीज़ें चेक कर लेता है और सीधा मार्क्स दे देता है। वो कहता है, वो इतना टाइम नहीं लगाता पेपर पे, क्योंकि उस समझ आ जाती है कि ये लायक बच्चा है, क्योंकि उन्हें उनके पास बहुत ज़्यादा पेपर होते हैं और बहुत ज़्यादा पेपर चेक करने होते हैं, इस इसलिए उनके पास इतना टाइम नहीं होता। इसलिए हम बायोलॉजी की ये देखिए पहली हेडिंग लिखते हैं, उसके बाद उसकी डेफिनेशन, इसके बाद अंडरलाइन। अब आते हैं question number two. Question number two का पार्ट टू। फॉर एग्जांपल जैसे कि उधर क्वेश्चन क्वेश्चन आया है कि डिफाइन लाइफ, तो हम यहाँ सबसे पहले लाइफ की हेडिंग लिखेंगे, उसके बाद उसकी डेफिनेशन लिखेंगे।
ये लें, ये हमने लाइफ की डेफिनेशन लिख ली है। अब हम फिर अंडरलाइन करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये हमने सब्जेक्टिव पार्ट वन कर लिया है। और क्वेश्चंस भी आते हैं, लेकिन मैंने और टाइम ज़ाया नहीं करने के लिए यही बस किया है। आप और भी इस question number three, question number four के लिए यही पैटर्न इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम आते हैं subjective part two long question के लिए। सबसे पहले हमने लिखा सब्जेक्टिव पार्ट टू, फिर question number five. Total question number question two, three और फोर होते हैं शॉर्ट क्वेश्चन, और उसके बाद लॉन्ग के लिए क्वेश्चन नंबर फाइव होता है। अब हम इसे अंडरलाइन करेंगे और कोशिश करें कि ये लाइन फुल सीधी हो, टेढ़ी ना हो, ताकि एग्जामिनर जैसे ही देखे और उस उसको आपका पेपर अच्छा लगे। ये देख सकते हैं। अब हम लॉन्ग क्वेश्चन की हेडिंग लिखेंगे। और अगर आपने सही पेपर में मार्क्स अच्छे लेने हैं तो उसके लिए आपकी राइटिंग भी साफ़ और अच्छी होनी चाहिए, ताकि एग्जामिनर को पता चले कि ये समझ आए जो आपने लिखा हुआ है। अब कुछ बच्चे होते हैं जिनकी राइटिंग बहुत गंदी होती है तो एग्जामिनर को समझ नहीं आते, तो वो सीधा थोड़े मार्क्स देते हैं या फिर ज़ीरो मार्क्स देते हैं। आपने वो लाइक बच्चा होगा, उसे सब कुछ आता होगा, उसने पूरा पेपर अच्छा किया होगा, लेकिन बस एग्जामिनर को समझ नहीं आ रही होगी। अब ये देखें हमने इन्हें अंडरलाइन किया। अब हम इसे सॉल्व करते हैं। ये हो गया अब एंड। और जब जैसे ही आप लॉन्ग क्वेश्चन ख़त्म करें तो आखिर में क्वेश्चन के आखिर में दो तीन चार लाइंस, उसके बाद आप ये लाइन लगाएं एंड लाइन, और उसमें फिर लिखें दी एंड। उससे पेपर और आपको एग्जामिनर को अच्छा लगेगा।
ये जी होले हो गया Paper pattern.
I hope कि मेरा Paper Pattern आपको अच्छा लगा होगा।
ये देखिए।
तो अगर आप ये Paper Pattern फॉलो करते हैं तो आपके मैट्रिक में डेफिनेटली थाउजेंड प्लस मार्क्स आएंगे। Wish you all the best. अल्लाह हाफिज़।